जैसे ही मेरी नजर पढ़ी जीतन नामानजी पर तो मैंने उनकी कार को रोकनी की कोशिश की लेकिन वो बुलेट पूरूफ गारी थी इसलिए शीशा नहीं खुल सकता था और मेरी तुनत पीछे में नजर पढ़ी नित्यानन राय पर उन से भी बात करनी की कोशिश की लेकिन वो शीशा नीचे नहीं हो सकता था इस वज़े से उनसे बात नहीं हो पाई थी पर ये बात जरूर है कि जिस तरह से ये नित्यानन राय एक तरह से उनके पीछे-पीछे नजर आप देखिए एक तस्वीर और दिखा रहे हैं लग रहा है कि तेजस्वी आदव जो है वो गाड प्रताप वो दोनों एक ही गाड़ी में जा रहे हैं तो एक तरफ आपने तस्वीर देखी नित्यानन राय की जो माजी के साथ थे जो कहा जा रहा था कि माग जी नाराज है माजी रजसभा के सीट चाहते थे लेकिन उन्हें दी नहीं गई और उसको लेकर कि जो सवाल उठ रहे थे उसमें ये भी कहा जा रहा था कि कैसे देखें महिलाएं जो है आर जेडी की वह एक साथ एक गाड़ी पर बैठी हुई है लेकिन वह भी बात नहीं कर रही है एक के बाद एक विधायक सब पहुँच रहे हैं जितने विधायक थे और आपने देखा कि दोनों भाई तेजस्वी और तेजप्रताप एक गाड़ी में मौजूद थे और अभी भी गाड़ीयों के आने का सिलसिला जारी है कई विधायक जो है वो मुख्य गेट से पैदल चलके आ रहे थे और अब जो है वो विधायक जो है वो सब लगवक पहुँच चुके हैं अब राजिपाल के आने का समय है तो राजिपाल जब पहुचेंगे तो एक बार फिर से नितिश्कुमार पोटिकों से नीचे आएंगे और उनका स्वागत करेंगे और फिर उन्हें अंदर कारवाई के लिए उन्हें ले जाए जाएगा तो यह सारे जो विधायक हैं वो यहां मौजूद हैं और उनकी कोशिश है कि वो जो है अपने नेता के साथ सत्ता पक्ष और विपक्ष दोनों अगल बगल में लोग बैठते हैं तो जाहिर है कि आमने सामने जब होंग तो उसका क्या होगा यह रामानुज यादव हैं जो आरजेडी के जनता भी देख रहे हैं सब लोग होगा निश्चित तोर पर सभी आत्मा की आवाज पर सभी पार्टी के लोग करेंगे अंतरात्मा की आवाज पर होगा ऐसा दावा है रामानुज यादव का जो आरजेडी के नेता विधायक है और प्रवक्ता भी है तो आपने उनको सुना अब धीरे धीरे जो गाडियां है वो आगे निकल रही है जिस गाडी में जितने भी विधायक है वो बैठ करके जा रह वो सभी ठहरे हुए थे तेजस्वी आदव के पांच नंबर आवास पर और फिर वहां से वो सभी एक साथ निकले है अलाकि आपने देखा कि तेजस्वी और तेजप्रताब दोनों भाई एक गाडी में आपको पहुंच रहे थे